अब हम डिस्कस करने वाले हैं यूपी टेट की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस जिसको मार्कशीट को लेकर के इसमें बताया गया है और ये नोटिस इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको यूपी टेट के एग्ज़ाम में रहेगी। ठीक है, पूरा वीडियो देखिएगा, तीन या चार मिनट का वीडियो रहेगा, उम्मीद करता हूँ छोटा रहे, बट अगर जितना भी रहता है देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि बहुत से बच्चों को पता नहीं है कि कहाँ पे मार्कशीट अटेस्ट करानी है, कैसे क्या होगा। ठीक है, ये एक नोटिस निकाली गई है, पीएनपी उत्तर प्रदेश प्रयागराज को नोटिस निकाली गई है। इन्होंने नोटिस में ये कहा है कि डीएलएड 2019 प्रशिक्षण बैच द्वितीय सेमेस्टर उत्तीर्ण कर चुके शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 हेतु अरे अभ्यर्थियों के अंक पत्र सत्यापित करने के विषय में। तो यहाँ पे मतलब अंक पत्र जो है उन्होंने वेरीफाई करने की बात कह दी है। ये कल नोटिस निकाली गई थी कि अंक पत्र जो है उसको सत्यापित करने की बात यहाँ पे इनके द्वारा कह दी गई है। तो अब कैसे सत्यापित होंगे उन्होंने इसमें बताया है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आपको सिर्फ द्वितीय सेमेस्टर से द्वितीय सेमेस्टर की जो अंक पत्र है वो लेके जानी है, या फिर थर्ड सेमेस्टर की या फिर फोर्थ सेमेस्टर की। द्वितीय सेमेस्टर से कम की अंक पत्र लेके नहीं जाना है क्योंकि हो सकता है वो वहाँ पे ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं वेरीफाई कहाँ से कराना है। तो जो बच्चे प्राइवेट कॉलेज में पढ़ते हैं, ठीक है, और जो बच्चे डाइट पे पढ़ते थे, तो डाइट वाले बच्चों का तो डाइट में हो जाएगा, लेकिन जो प्राइवेट वाले बच्चे हैं ऐसा सुनने में आ रहा है कि उनको भी डाइट पे जाके कराना पड़ेगा। लेकिन कुछ बच्चे कह रहे हैं कि वहाँ पे डाइट पे वो नहीं कर रहे हैं मेरा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन है कि वहाँ पे एक तो आप उनको ये जाकर के नोटिस दिखाइए कि देखिए ये नोटिस में दिया है, ठीक है। देखिए और कोई ऑप्शन नहीं है, साल में एक बार अगर एग्ज़ाम होता है यूपी टेट का और आपको जाने को मिलता है, आप एग्ज़ाम देने को मिलता है, तो आप दीजिए, चाहे कैसे भी आप सर्टिफिकेट कलेक्ट करें, ठीक है। अगर आप और कोई तरीका ढूंढते हैं तो उसमें रिस्क रहता है और आप भी उसमें संतुष्ट नहीं रहते हैं। तो या तो आप रिस्क लेकर के आप जाएं एग्ज़ाम हॉल और वहाँ पे उनको समझाएं कि यहाँ पे ऐसा कुछ लिखा नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि संबंधित संस्था के प्राचार्य या फिर सक्षम अधिकारी से, ठीक है। और अगर वो इस नोटिस की बात करते हैं तो इस नोटिस में भी ये कहीं नहीं लिखा है कि प्राइवेट का जो मतलब प्राइवेट संस्थान के जो बच्चे हैं वो भी डाइट से कराएं, ऐसा कुछ भी यहाँ पे मेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये मेंशन जरूर है कि डीएलएड प्रशिक्षण बैच 2019 द्वितीय सेमेस्टर उत्तीर्ण कर चुके बच्चों के लिए, तो यहाँ पे सभी बच्चों की एक तरीके से बात की जा रही है। तो अगर यहाँ पे ये सुविधा आपके प्राइवेट कॉलेज को मिल रही है, जो डाइट वाली सुविधा यहाँ पे दे रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि वेबसाइट U P D El Ed dot exam dot in पर डाइट लॉगिन का उपयोग करते हुए डीएलएड प्रशिक्षण बैच 2019 के द्वितीय सेमेस्टर के अभ्यर्थियों के अंक पत्र सत्यापित किए जाने की व्यवस्था कर दी गई है। तो ये जो नोटिस दी गई है, नोटिस दी गई है हम जो प्राइवेट सॉरी जो डाइट है उनको नोटिस दी गई है। अब ये प्राइवेट कॉलेज को नोटिस दी गई है कि नहीं दी गई है ये आप लोग अपने कॉलेज से पता कर सकते हैं, ठीक है। उनसे पूछिए कि सर ये ऐसे नोटिस कोई आई है नहीं आई है, और क्या मैं क्या ये डाइट से मुझे कराना है कि नहीं कराना है, क्योंकि देखिए बहुत सारी अफवाहें चल रही हैं कि डाइट से भी कराना पड़ेगा जो प्राइवेट कॉलेज के जो डीएलएड के बच्चे हैं। बाकी बीएड के बच्चों के लिए ऐसा कुछ नहीं है, बीएड के बच्चे अपने प्राइवेट कॉलेज से ही कराएंगे। लेकिन बीएड के बच्चों को भी लेकर के एक प्रॉब्लम आ रही है कि बीएड में एक एक कल बच्चा गया था टेस्ट कराने के लिए, तो उन्होंने ये कह दिया कि हमको यूनिवर्सिटी की तरफ से ऐसा कोई नोटिस नहीं मिला है, ठीक है। तो प्रॉब्लम हर जगह आ रही है। आप उनको कन्विंस करिए कि मैम ये सिर्फ या सर ये सिर्फ एक सिग्नेचर है, आपके जो आ, क्या नाम मार्कशीट जो इंटरनेट कॉपी उस पर आपके सिर्फ सिग्नेचर है और स्टाम्प है, ठीक है। और कोई यहाँ पे मैं मतलब तो और कुछ मैं उसका नहीं करने जा रहा हूँ, सिर्फ इसको लेकर के तो यहाँ पे देखिए नोटिस में ऐसा दिया भी गया है, ठीक है। जब आप ये उनको समझाएंगे तो वो समझेंगे भी। तो बीएड वाले बच्चों के लिए तो आसान है, लेकिन जो डाइट वाले बच्चे हैं प्राइवेट कॉलेज से जिन्होंने किया है उनको कहा जा रहा है कि डाइट पे जाकर के भी करवाएं, ठीक है। ये देखिए ये सिर्फ एक तरीके से मतलब बच्चों को परेशान करने के लिए सिर्फ बातें कही जा रही हैं, ठीक है, जैसे कि इसमें भी लिखा भी है, तो ये सिर्फ मतलब परेशान करने की बातें हैं। आप ये करें कि आप, आपको जो सही लग रहा है वो करें, लेकिन मेरा सजेशन ये है जितना हो सके आप डाइट से जाएं, उनको समझाएं, उनको नोटिस दिखाएं, वहाँ पे करवाएं, ठीक है। बाकी फिर आप अपने रिस्क पे जो भी कदम उठाना चाहते हैं वो उठा सकते हैं, क्योंकि important है इसलिए मैंने आपको ये बता रहा हूँ। ओके, तो I hope कि कुछ आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं समझ में आता तो नीचे कमेंट करें, उसका रिप्लाई दिया जाएगा। Bye bye.